हेलो दोस्तों, डीएनएस के इस एपिसोड में आपका स्वागत है। तो दोस्तों इस एपिसोड में हम बात करेंगे dns records के बारे में और जानेंगे एक एक करके सारे रिकॉर्ड्स के बारे में। ठीक है, चलिए हम स्टार्ट करते हैं with SOA and NS record. तो दोस्तों जैसे ही हम कोई एक जोन बनाते हैं Active Directory के अंदर, ठीक है, तो जैसे ही हम डीएनएस में कोई एक जोन बनाते हैं तो ये दो रिकॉर्ड ऑटोमेटिकली क्रिएट हो जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर मैं एक जोन बनाने जा रहा हूँ जिसका नाम है एक्स वाई जेड। ठीक है, तो एक्स वाई जेड एक जोन बनाने जा रहा हूं और देखते हैं जैसे ही हम इस जोन को बनाएंगे तो दो रिकॉर्ड्स और उन रिकॉर्ड्स को हम समझते हैं X Y Z dot com. ठीक है, ये मैं एक जोन बनाने जा रहा हूं और इसको आप यहाँ पे देख सकते हो X Y Z dot com. यहाँ पे दो रिकॉर्ड बन के आ गए, एक SOA records बन के आ गया और दूसरा हमारा नेम सर्वर। SOA record को हम बोलते हैं स्टार्ट ऑफ अथॉरिटी। ठीक है, ये रिकॉर्ड रिप्रेजेंट करता है कि आपकी जो प्राइमरी जो जोन है किस प्राइमरी सर्वर पे क्रिएटेड है, मतलब किस सर्वर पे ये जोन बनाई गई है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो प्राइमरी सर्वर का नाम मेंशन है, किस सर्वर पे ये जोन है। ठीक है, और रिस्पॉन्सिबल पर्सन का मतलब यहाँ पे हो गया आप किसी की भी ईमेल आईडी डाल सकते हो जो भी इस जोन को मैनेज कर रहा है। सीरियल नंबर दोस्तों क्या होता है कि यहाँ पे कोई भी चेंजेस होते हैं इस जोन में तो वो इसका सीरियल नंबर बढ़ता चला जाता है। जस्ट लाइक मैं यहाँ पर एक टीएक्सटी रिकॉर्ड बनाता हूँ, ठीक है, एक टीएक्सटी रिकॉर्ड बनाता हूँ, इसको पहले बंद कर देते हैं। एक टीएक्सटी रिकॉर्ड बनाता हूँ यहाँ पर, ठीक है, एक ए रिकॉर्ड बना लेते हैं। यहाँ पर एक रिकॉर्ड का मैंने नाम दिया होस्ट, ठीक है, और इसका एक आईपी दे दिया ten dot zero dot zero dot eight कर दिया। ठीक है, ये रिकॉर्ड एक बन गया यहाँ पर। तो अब इसका जो है जोन का सीरियल नंबर चेंज हो जाएगा। मैं इसको रिफ्रेश कर देता हूँ। रिफ्रेश करोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों ये सीरियल नंबर यहाँ पे भी लिख के आता है और ये सीरियल नंबर दो हो गया। अगर मैं इस रिकॉर्ड को डिलीट भी करूंगा तो सीरियल नंबर हमारा कितना हो जाएगा, तीन। ठीक है, तो अब मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो हमारा सीरियल नंबर कितना हो जाएगा, तीन। अब दोस्तों क्वेश्चन ये उठता है इस सीरियल नंबर से फायदा क्या होता है। तो इस बेनिफिट को समझने के लिए मैं आपको अपने डायग्राम पे ले चलता हूँ और इसका हम बेनिफिट जानते हैं। मान लीजिए दोस्तों यहाँ पर हमारे दो डोमेन कंट्रोलर हैं, ठीक है, DC1, DC2, ये दोनों एक ही नेटवर्क में है, मतलब एक ही डोमेन में है। ठीक है, तो DC1 का दोस्तों अगर मान लीजिए सीरियल नंबर हमारा चार है, ठीक है, और DC2 का सीरियल नंबर दो है, ठीक है, तो इसका मतलब ये हुआ जो लेटेस्ट फाइल है डीएनएस की जोन की वो किसके पास है, DC01 के पास, और DC02 के पास ओल्ड फाइल है। तो D, जब इन दोनों के बीच में रेप्लिकेशन होगा, ठीक है, तो ये क्या करेगा, जो नए रिकॉर्ड्स बने हैं या डिलीट हुए हैं वो इसको बता देगा, ताकि इसका भी अपना सीरियल नंबर फोर हो जाए। तो ये सीरियल नंबर का एक फायदा मिलता है। ठीक है, तो अब आपको क्लियर हो गया होगा सीरियल नंबर का बेनिफिट। ठीक है, तो हम चलते हैं फिर से अपने डोमेन कंट्रोलर के ऊपर। अब दूसरी चीज क्या है उसमें, सीरियल नंबर के बाद ये मैंने रिफ्रेश इंटरवल आता है और रिट्राई इंटरवल आता है और एक्सपायरी आफ्टर। तो ये दोस्तों जब हम सेकेंडरी जोन बनाते हैं, ठीक है, तो ये तीनों इंटरवल काम में आते हैं, रिफ्रेश इंटरवल और रिट्राई इंटरवल और एक्सपायरी इंटरवल। अगर हम एडी इंटीग्रेटेड जोन यूज कर रहे हैं, ठीक है, जैसे ये करंटली हमारी कौन सी जोन है, एडी इंटीग्रेटेड जोन है, ठीक है। अगर हम एडी इंटीग्रेटेड जोन यूज कर रहे हैं तो ये इंटरवल्स का कोई मतलब नहीं है, ठीक है, क्योंकि रिप्लिकेशन किसके थ्रू हो रहा है, Active Directory का रिप्लिकेशन हो रहा है। Active directory replication DNS के बाद का टॉपिक है, मैं आपको बताऊंगा कि कैसे रिप्लिकेशन होता है, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया। तो यहाँ पर क्या होता है, रेफरेंस इंटरवल अगर आप सेकेंडरी जोन बनाने जा रहे हो, मतलब प्राइमरी जोन रीड राइट हो गई, सेकेंडरी जोन हमारे रीड ओनली होती है, ठीक है। तो उन ये जो ना सेकेंडरी जोन इससे कब कब रिफ्रेश होगी और रिट्राई इंटरवल कब करेगी, और जो मेरा सेकेंडरी जोन वाला जिन्होंने टॉपिक नहीं देखा है वो देख लें, तब उनको ये क्लियर हो जाएगा। टीटीएल मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। अब आते हैं हम नेम सर्वर पे। तो दोस्तों नेम सर्वर का मतलब यहाँ पे क्या होता है, NS record का मतलब ये होता है कि ये जो जोन बनी है, ठीक है, वो किस सर्वर पे बनी हुई है यहाँ पर, और वो कौन सा सर्वर को डेलीगेट किया गया है कि ये जोन, जैसे मैंने ये जोन जब मैंने बनाई थी तो मैंने किसी ना किसी सर्वर पे तो बनाऊंगा ही जोन, तो वो सर्वर कौन सा है वो यहाँ पर NS record में शो हो रहा है, ठीक है। हम इसको NS डेलीगेशन भी बोलते हैं, मतलब हमने इस जोन को डेलीगेट कर दिया, ठीक है, कि ये इसका ऑथराइज हो गया, ठीक है, इस जोन को ये ऑथराइज दिखा रहा है, ठीक है। ऑथराइज का मतलब क्या हो गया दोस्तों, जब हम पावर सेल ओपन करते हैं या Cmd ओपन करते हैं, Cmd ओपन करते हैं, ठीक है, यहां पर मैं लिखता हूं NS lookup, ठीक है। NS lookup में आपने लिखा और NS lookup में आपने क्या लिखा कि मान लीजिए यहाँ पे जैसे मैंने NS lookup लिखा और यहाँ पर मैंने लिखा google.com, ठीक है, तो google.com क्या हो गया हमारे लिए, non authoritative answer. Non authoritative answer और ऑथोरेटिव आंसर में डिफरेंस क्या होता है, ठीक है। नॉन ऑथोरेटिव आंसर में से क्या हुआ, ये जोन किस, ये जो google.com मैंने लिखा ये किस DNS server ने रिजॉल्व किया, ten dot zero, ten dot one dot four, ठीक है, इस वाले एच आर के, H R D C zero one का I P है ये, आप यहाँ पे सर्वर का नाम भी देख सकते हो। इसने रिजॉल्व किया और ये नॉन ऑथोरेटिव आंसर हुआ। नॉन ऑथोरेटिव आंसर का मतलब हो गया दोस्तों कि ये जोन ना इस, इस सर्वर पे ऊपर नहीं है, इस डीएनएस पे नहीं है। अगर आप देख सकते हो इस डीएनएस पे कौन कौन सी जोन है हमारे पास, S C L, sorry, H R वाली है, ठीक है, एच आर डॉट लर्न और एक्स वाई जेड डॉट कॉम, ठीक है। अगर मैं एक्स वाई जेड के अंदर एक रिकॉर्ड बना देता हूँ, एक रिकॉर्ड हम बना देते हैं यहाँ पे टी एक्स टी, टेक्स्ट, ठीक है, और इसका आईपी दे देते हैं ten dot zero dot zero dot nine, ठीक है। तो ये रिकॉर्ड एक यहाँ पे बन गया। यहाँ पर हम एक्स वाई जेड करेंगे test X Y Z dot com, ठीक है। तो ये हमारे लिए क्या हुई, अथॉरिटी हो गई, क्योंकि क्या हुआ, जो रिजॉल्व कर रहा है, जो सर्वर के पास रिक्वेस्ट जा रही है रिजॉल्व करने के लिए, क्योंकि मैंने क्या किया यहाँ पर, मैं आपको फिर से समझाता हूँ। तो दोस्तों जैसे ही हम NS लुकअप करते हैं, NS लुकअप हमने कमांड लिखी, तो ये किसी ना किसी DNS server से कनेक्ट हो जाएगी, ठीक है। तो अभी किस DNS server से ये कनेक्ट है, H R D C zero one, ये जो हमारा सर्वर है, इसके ऊपर कौन-कौन सी जोन है, तीन जोन इसके ऊपर बनी हुई है फॉरवर्डर में, एक एम एस डी सी और दूसरी है एच आर और तीसरी एक्स वाई जेड, ठीक है। अब हमें क्या करना है, हमें एक्स वाई जेड के अंदर मैंने एक रिकॉर्ड बनाया हुआ जिसका नाम है text X Y Z dot com, test dot X Y Z dot com, ठीक है। तो ये रिकॉर्ड हमारा क्या हुआ, अथॉरिटेटिव आंसर आ गया, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर गूगल डॉट कॉम करूंगा, ठीक है, तो ये हमारा क्या हो गया, नॉन अथॉरिटेटिव आंसर हो गया, ठीक है। अगर गूगल डॉट कॉम को मैंने किया, क्योंकि ये नॉन अथॉरिटेटिव किस लिए हुआ, क्योंकि गूगल डॉट कॉम से कोई जोन यहाँ पे है नहीं, ठीक है। जस्ट सपोज मान लीजिए मैं यहाँ पर एक, एक आर एन डी के लिए, ठीक है, एक जोन और बना लेता हूं जिसका नाम रखता हूं कॉम, ठीक है। उसके अंदर हम एक रिकॉर्ड बनाएंगे जिसका नाम होगा गूगल, ठीक है। तो आपको क्लियर हो जाएगा, ये कॉम बन गई हमारी जोन, और इसके अंदर मैं एक रिकॉर्ड बना लेता हूं जिसका नाम है गूगल, ठीक है, और इसका आईपी दे देता हूं मैं ten dot zero dot zero dot five, ठीक है। तो अब मैं गूगल डॉट कॉम यहाँ पे टाइप करूंगा, गूगल डॉट कॉम, तब देखिए रिजल्ट क्या आएगा, ये आया टेन डॉट जीरो डॉट फाइव। अब ये अथॉरिटेटिव है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे नॉन अथॉरिटेटिव लिख के नहीं आ रहा है, ठीक है। आपको अब क्लियर हो गया अथॉरिटेटिव और नॉन अथॉरिटेटिव का मतलब ये हो गया कि अगर जोन हमारी यहाँ पे अवेलेबल है, ठीक है, यही सर्वर रिप्लाई दे रहा है, रिस्पॉन्स दे रहा है जिसके ऊपर हम NS लुकअप कर रहे हैं, तो ये जोन ऑथराइज का मतलब हो गया, अथॉरिटेटिव का मतलब हो गया कि जोन यहाँ पर अवेलेबल है और ये सर्वर को डेलीगेशन मिला हुआ है, इस नेम सर्वर को डेलीगेशन मिला हुआ है, ठीक है, करेक्ट, ये आपके समझ में गया। और अगर नॉन अथॉरिटेटिव है तो इस सर्वर को डेलीगेशन नहीं है उस जोन के ऊपर, ठीक है। तो जैसे यहां पर मैंने एक्स वाई जेड डॉट कॉम बनाई या डॉट कॉम की एक जोन बनाई, तो ये जो जोन बनाई तो यहां पर हमारा एक सर्वर बाय डिफॉल्ट ऐड हो जाता है जिस सर्वर पे हम जोन बना रहे हैं। तो ये सर्वर क्या हो गया, डेलीगेशन मिल गया इस सर्वर को, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया।
नेम सर्वर के बारे में कि ये डेलीगेशन इसको पर्टिकुलर जोन का मिल जाता है, ठीक है। अब आते हैं हम नेक्स्ट रिकॉर्ड पे दोस्तों। जैसे नेक्स्ट रिकॉर्ड मैंने यहाँ पर ए रिकॉर्ड बनाया, होस्ट रिकॉर्ड, इसको होस्ट रिकॉर्ड भी बोलते हैं, ए रिकॉर्ड भी बोलते हैं। तो ये हमारा होता है आईपीवी वर्जन 4 के लिए, ठीक है, आईपीवी वर्जन 4 के लिए। और इसका काम क्या होता है, नेम टू आईपी, ठीक है। अगर नेक्स्ट रिकॉर्ड हम देखते हैं, तो रिकॉर्ड क्या होता है, कॉनिकल नेम रिकॉर्ड बोलते हैं, Alias record भी बोलते हैं इसको।
सी नेम
CNAME के लिए मैंने क्या किया हुआ है, यहाँ पर अगर आप ब्राउजर पे जाओगे तो इस सर्वर के ऊपर, इस सर्वर के ऊपर मैंने आईएस टूल इंस्टॉल किया हुआ है, ठीक है, आईएस टूल इंस्टॉल किया हुआ है। आईएस टूल पे अगर आप देखोगे, मैं एक बार दिखा देता हूँ आपको तब पिक्चर क्लियर हो जाएगी। आईएस टूल इंस्टॉल किया हुआ है दोस्तों, ये है हमारा आईएस इंटरनेट इंफॉर्मेशन सर्विसेज, ठीक है। तो इसके थ्रू मैंने एक वेबसाइट बनाई इस सर्वर के ऊपर, ठीक है। अगर आप उस वेबसाइट को एक्सेस करना चाहते हो तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे क्लिक करोगे तो सर्वर का नेम और पोर्ट नंबर डालना पड़ेगा, ठीक है, सर्वर का नाम और पोर्ट नंबर। तो ये अभी मेरी वेबसाइट क्या है, ये वेबसाइट है हमारी, ठीक है, लोकल होस्ट और पोर्ट नंबर। अगर मैं लोकल होस्ट की जगह पे उस सर्वर का नाम भी डाल सकता हूँ, इस सर्वर का नाम हमारा क्या है, ये, ठीक है, तो यहाँ पर ये डाल सकता हूँ मैं, ठीक है। तो ये वेबसाइट ओपन हो रही है, ठीक है, ये एक वेबसाइट ओपन हो रही है, बट इसका नाम बहुत बड़ा है, मैं चाहता हूं इसका नाम छोटा सा हो जाए, ठीक है। उससे क्या होगा, मुझे फायदा कि आ, यूज करने में आसानी रहेगी। तो मैंने क्या किया, यहाँ पर एक Alias record बना दिया, ठीक है। Alias record जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो, एक Alias record बनाया इंट्रानेट के नाम से, और ये किसके ऊपर लोकेट हो रहा है, उस सर्वर के ऊपर जिसके ऊपर वेबसाइट है। यहाँ पर ये जो सर्वर है ये मेरा लोकल डोमेन कंट्रोलर है, ठीक है। इसका नाम जो है ना आप कंपेयर कर सकते हो, इसके सेम नाम होगा ये वाले के नाम, ठीक है। तो मैं आपको CNAME record बनाना भी बता भी देता हूँ कैसे, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ, फिर से हम CNAME record बना लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर मैंने CNAME record पे क्लिक किया, ठीक है। यहाँ पर आप लिखोगे कुछ भी नाम, मैं इसका नाम दे देता हूँ डब्ल्यू डब्ल्यू, ठीक है। इस बार डब्ल्यू डब्ल्यू लिख दिया मैंने, और यहाँ पर उसका जो ये मेरा सर्वर है जिसके ऊपर वेबसाइट है उसको आपको यहाँ पे फाइंड करना है। फाइंड करने के लिए आपको करेक्ट एचआर में बना हुआ है, और ये है मेरा वो server H R D C zero one जिसके ऊपर अभी मैं लॉग इन हूँ, ठीक है। इस पे क्लिक किया H R D C zero one. अब आपको यहाँ पे क्या लिखना है, एच टी टी एस है नहीं तो आपको एस हटाना पड़ेगा, और यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूँ W W W three times W. जैसे ही आप थ्री टाइम्स डब्ल्यू लिखोगे तो ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी, ठीक है। तो ये कॉनिकल नेम का मतलब फायदा क्या मिल जाता है हमें कि हमें अगर कॉनिकल नेम के थ्रू हमें अगर एलियस नेम डिफाइन करना हो, ये एलियस नेम हो गया, कौन सा एलियस नेम हो गया, डब्ल्यू डब्ल्यू, जो मैंने अभी डब्ल्यू डब्ल्यू लिखा था वो एलियस नेम है, जो अभी यहाँ पे डब्ल्यू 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 लिखा है ये एलियस नेम है, ठीक है। आप कॉनिकल नेम में क्या कर सकते हो, इसके थ्रू फायदा क्या होता है कि आप एलियस नेम हमें क्या होता है इजी नाम आप डाल सकते हो, और ये पूरा नाम याद रखना बहुत टफ जॉब हो जाती है। तो हम मैंने क्या किया, एक इजी नाम डाल दिया और इसको रिडायरेक्ट कर दिया उसके एफक्यूडीएन के साथ में, ठीक है। तो ये भी आपको समझ में आ गया होगा। अब हम आ जाते हैं एमएक्स रिकॉर्ड। दोस्तों एमएक्स रिकॉर्ड क्या होता है, मेल के काम आता है, मेलिंग सर्वर के, ठीक है। यहाँ पर आप अपनी डोमेन का नाम डाल सकते हो, यहाँ पे एफक्यूडीएन डाल सकते हो, ठीक है। इतना डालोगे, अभी मेरे पास मेल सर्वर नहीं है, बट हाँ इस रिकॉर्ड को आप समझ सकते हो, एमएक्स रिकॉर्ड होता है पर्टिकुलर मेल के लिए, ठीक है। तो ये हो गया हमारा एमएक्स। दोस्तों नेक्स्ट हमारा रिकॉर्ड है SRV records. इसको क्रिएट करना, जस्ट लाइक यहाँ पे आपने क्लिक क्लिक किया और यहाँ पर देखिए सर्विस लोकेशन, SRV record को हम सर्विस लोकेशन भी बोलते हैं। तो जैसा कि मैंने अपनी फर्स्ट डीएनएस वीडियो में आपको बताया था, ये SRV records जब हम डोमेन कंट्रोलर बनाते हैं तो ये सारे डिफॉल्ट रिकॉर्ड्स बन जाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो ये पीछे SRV records ये सारे बन जाते हैं अपने आप, ठीक है। SRV record का काम क्या होता है कि ये लोकेटर का जैसे काम करते हैं कि ये लोकेशन को बताते हैं कि कौन सा डोमेन कंट्रोलर कहाँ पे पड़ा हुआ है, ठीक है, और उसके थ्रू वो सर्विस प्रोवाइड कराते हैं। आप नया SRV record भी बना सकते हो, ठीक है। जैसे ये डिफॉल्ट बने हुए हैं, उसके लिए क्या होगा, आपको यहाँ पे जाना होगा सर्विस लोकेट लोकेशन पे, ठीक है। यहाँ पर आप उसकी सर्विस डाल सकते हो, जस्ट लाइक एक ले लेते हैं हम एचटीटीपी, ठीक है। तो यहाँ पर टीसीपी आपको प्रोटोकॉल चूज करना होगा, यूडीपी या टीसीपी, ठीक है। आप प्रायोरिटी दे सकते हो, प्रायोरिटी जस्ट लाइक ट्रैफिक की प्रायोरिटी आप मान लो तीन सर्वी रिकॉर्ड्स बना रहे हो, किसी पे प्रायोरिटी दे दी 50, ठीक है, 50 वाले पे ज़्यादा ट्रैफिक आएगा कंपेयर टू 100 वाले से, ठीक है। तो आप वेट भी डाल सकते हो, वेट भी डिफाइन कर सकते हो। पोर्ट नंबर यहाँ पर बाय डिफॉल्ट आ जाएगा क्योंकि एचटीटीपी हमने सिलेक्ट किया इसलिए पोर्ट 80 आ गया, और कौन सा सर्वर ये सर्विस ऑफर कर रहा है यहाँ पर उसका नाम डाल सकते हो। और टीटीएल मैंने आपको बता पहले से ही बता रखा है। तो ये ये SRV records बनाने का तरीका है, ठीक है। आप इसको बना सकते हो, बट जैसा कि मैंने बताया SRV record का काम क्या होता है, सर्विस को लोकेट कराना, ठीक है। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपके कोई भी क्वेश्चंस या डाउट हो तो प्लीज़ कृपया मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। Thank you.